आज हम लोग इम्मुनोलोजी के कुछ इंपोर्टेंट कंसेप्ट से अपने डिबीटी ज्यारेफ के प्रिपेर्शन की सुरुवात करेंगे डिबीटी ज्यारेफ में इम्मुनोलोजी से अच्छे खासे कॉस्चन रहते हैं इसके कॉस्चन पार्ट ए और पार्ट बी दोनों में मिल जाएंगे आपको इसलिए इम्मुनोलोजी को पढ़ना और भी जगुवी हो जाता है इम्मुनोलोजी को जानने से पहले हम जानेंगे कि इम्मुनोलोजी में आखिर हम पढ़ते क्या है तो इम्मुनोलोजी यह जैसा की टर्म ही इंडिकेट का कहा है कि इम्मुनिटी से सम्भंधित है इम्मुनिटी मतलब हमारा बॉडी कैसे पैथोजन से इंडिकेट करता है कैसे एंडिकेट को इलिमिनेट करता है इन सब चीजों को हम देखेंगे कैसे किसी खास डिजीज में बॉडी का रेस्पॉन्स होता है इन सब चीजों को भी हम लोग देखेंगे कब हमारा body proper immune response सो नहीं कर पाता उस तरह के complication जैसे कि autoimmune diseases में क्या होते हैं इन सब को हम अच्छे से detail में कबहर करेंगे तो आएए देखते हैं innate immunity innate immunity का मतलब है natural immunity immunity by birth ये by birth immunity है इसमें बहुत सारी चीजें हैं बहुत सारे barrier हैं जो antigen को entry करने से रोकते हैं और इस तरह से वो जन्म से ही जो है immunity हमें मिला होता है ताकि हम pathogens, antigen का सामना कर सकें और disease होने से अपने आपको बचा सकें ये by birth immunity है इसलिए इसको natural immunity भी कहते हैं या innate immunity कहते हैं कुछ immunity ऐसा होता है जो birth होने के बाद develop होता है उसे हम लोग adaptive immunity कहते हैं या acquired immunity कहते हैं तो acquired immunity after birth develop होता है और adaptive immunity before birth या हम कहें कि since birth बर्थ से ही develop होता है अलग अलग cells involved होते हैं दोनों तरह की immunity में innate immunity में अलग cells involved होते हैं अलग तरह के इसमें रोल है adaptive immunity अलग तरह के से रोल प्ले करता है तो हम एक-एक को बागी की से देखेंगे आए देखते हैं और blood cell lineage के बागे में तो blood cell lineage मतलब कौन-कौन से blood cells हैं जो innate immunity में गोल प्ले करेंगे और कौन से blood cells हैं जो adaptive immunity में गोल प्ले करते हैं उनका formation कैसे होता है तो formation होता है hematopoetic stem cell से hematopoetic stem cell एक तरह का multipotent stem cell है multipotent stem cell मतलब यह stem cell कई तरह के blood cells बना सकता है इसलिए हम hematopoetic stem cell को multipotent stem cells भी कहते हैं इनमें self-renewing capacity होता है यह hematopoetic cells दो तरह के progenitor cell बनाते हैं myloid progenitor और lymphoid progenitor myloid progenitor again blood cells के बहुत सारे blood cells इससे बनते हैं जैसे की myloid progenitor से red blood cells और white blood cells के बहुत सारे cells form होते हैं जैसे की monocytes, neutrophil, eosinophil, basophil इन सब को बनाने के लिए progenitor cell है जैसे की basophil को बनाने के लिए basophil progenitor, eosinophil को बनाने के लिए eosinophil progenitor है granulocyte, monocyte progenitor यह बनाता है neutrophil और monocytes monocytes जब blood cells से migrate कर जाते हैं tissue में तो इनका नाम बदल के हो जाता है macrophage यानि कि monocyte और macrophage में बस अंदर इतना ही है कि monocytes जब freely flow करते हैं bloods में तो उनको हम monocyte के नाम से जानते हैं और जब यह monocyte migrate कर जाता है तो इसका नाम बदल के हो जाता है macrophage migrates into tissues to become macrophages यह एक तरह का antigen presenting cells भी है इसके बारे में और details हम लोग देखेंगे myloid presenter cells, dendritic cells भी form करते हैं फिर हम लोग देखेंगे कि यह जो dendritic cells है यह lymphoid progenitor along with myloid progenitor दोनों ही तरह के progenitor cells जो है dendritic cells form कर सकते हैं तो यह दोनों में common चीज है जैसे कि dendritic cells दोनों बना रहे हैं myloid progenitor वाले cells भी और lymphoid progenitor वाले cells भी इसके अलावा lymphoid progenitor cells natural killer cells बनाते हैं जो कि innate immunity में बहुत अच्छा role play करते हैं इसके अलावा यह lymphoid progenitor cells adaptive immunity के लिए भी कुछ cells form करते हैं जैसे कि T cell progenitor, B cell progenitor T cell progenitor again differentiate होता है दो forms में helper T cells और cytotoxic T cells B cell progenitor इससे B cell बनेगा और यह again differentiate होके antibody बनाएगा इस तरह से हमने देखा कि जो भी blood cell lineage है red blood cells, white blood cells, natural killer cells यह सब को बनाने के लिए hematopoetic stem cell है जो कि multipotent in nature है और यह blood cells जो है अधिकतर blood cells, most of the blood cells fight करते हैं infections के against अधिकतर ब्लेट सेल्स, most of the blood cells fight करते हैं अधिकी की बात करें तो adaptive immunity को फर्दर डिवाइड किया गया है humoral immunity और cell-mediated immunity humoral immunity का role play करने के लिए B cells responsible है और cell-mediated immunity का role play करने के लिए यह cytotoxic T cells और helper T cells responsible है और यह जो तीनों तरह के cells है B cells, helper T cells, cytotoxic T cells इनको बनाने के लिए lymphoid poisonator cells responsible है dendritic cells and macrophages directly kills microbes by phyrocytosis यह phyrocytosis के द्वारा directly cells को kill करने के लिए responsible है यह microbial cells, इसली kill कर सकते हैं इसलिए इन्हें हम लोग antigen-presenting cells भी कहते हैं या phyrocytic cells के भी कहा जाता है इनको They also help to activate T cells dendritic cells और macrophages यह T cells को भी activate करते हैं यानि कि यह जो innate immunity के cells हैं यह adaptive immunity को activate करने के लिए भी responsible हैं इस तरह से हम कह सकते हैं यह dendritic cells और macrophages एक तरह का connecting link है between innate and adaptive immunity NK cells यानि कि NK cells का मतलब होता है natural killer cells यह natural killer cells और lymphocytes that have characteristics of innate and adaptive immunity यह दोनों में ही goal play करते हैं innate immunity में भी और adaptive immunity में भी और यह natural killer cells बनते कैसे हैं तो lymphoid progenital cells है इस तरह से हमने देखा कि जो lymphoid organs है lymphoid organs में कौन-कौन से आते हैं bone marrow, thymus, spleen, lymph nodes, mucos associated lymphoid tissues यह सब आते हैं lymphoid organs में lymphoid organs को यदि हम लोग देखें तो दो तरह के lymphoid organs है primary lymphoid organs और secondary lymphoid organs primary lymphoid organs में आता है bone marrow this is the primary lymphoid organ as well as thymus thymus भी primary lymphoid organ में ही आता है this is thymus यह है thymus thymus भी primary lymphoid organ है secondary lymphoid organs में आ जाएगा जितने भी lymph nodes है spleen है यह सब आते हैं secondary lymphoid organs में यानि हमने देखा कि primary lymphoid organs जिसमें included है bone marrow और thymus तो जो भी immune cells हैं अपना अधिकतर समय lymphoid organs में ही spend करते हैं हम लोग देखेंगे कि जो immune cells हैं जैसे कि B cells cytotoxic T cells helper T cells यह किस primary lymphoid organ में बनते हैं और कैसे mature होते हैं वो action कहां पर करते हैं इन सब को भी हम detail में देखेंगे तो B cells जो होते हैं उनका synthesis होता है bone marrow में और यह mature भी होते है bone marrow में ही B cells bone marrow में ही synthesize होते है और mature होते हैं इसके अलावा यदि हम T cells की बात करें तो T cells synthesize होते है bone marrow में लेकिन mature होते है thymus ने यह जो भी mature होते हैं B-cell या T-cell अपना action वो secondary lymphoid organs में जैसे कि lymph nodes में और spleen में करते हैं इसलिए यहां mention है thymus primary lymphoid organ for T-cell development अगर T-cell synthesis की बात की जाए तो T-cell synthesizes in the bone marrow but gets mature, gets developed in the thymus bone marrow, this is the primary lymphoid organ for B-cell development as well as maturation lymph nodes collect antigens from tissues this is the site where B-cells and T-cells do their function spleen it collect antigens from blood stream यह सब कुछ specific functions है lymphoid organs के बहुत तरह के blood cells है जो की immune response में roll play करते हैं innate immune response के लिए जो responsible cells हैं वो है macrophages, neutrophils, dendritic cells, pharocytic cells adaptive immune cells में जैसे की lymphocytes हैं B lymphocytes, T lymphocytes यह सब blood lineage के cells हैं जो की immune responses play करते हैं जैसा कि हमने देखा था कि अगर immune system की बात करें तो कुछ immunity by birth है जिसे हम लोग innate immunity कहेंगे कुछ immunity after birth develop होता है जिसे हम लोग adaptive immunity कहते हैं adaptive को भी further हमने डिवाइट कर दिया था humoral immunity में और cell-mediated immunity में humoral immunity के लिए जो responsible है वह बी-cells, antibody और complement system cellular immunity इसके लिए responsible cells है T-cells, T-cell receptor कैसे development होता है selection, tolerance, natural killer cells यह सब cellular immunity में हम लोग देखेंगे immune responses में inflammation, allergy, autoimmunity, infections इन सब का रोल है तो हम लोग अलग-अलग immune responses कैसे inflammation होता है allergic responses, autoimmunity जैसे कि अगर immune system weekend हो जाए अच्छे से काम नहीं करे immune cells respond न करें या immune cells deficient हो जाए या immune cells over expressive हो जाए तो क्या responses होते हैं इन सब को हम देखेंगे cell-meditated immunity में phagocytosis क्या है तो phagocytosis is cellular eating cytotoxicity क्या है this is the cellular killing hemoral immunity hemoral immunity होते हैं जितने भी यह adaptive immunity है adaptive immunity के जो cells होते हैं वो specific होते हैं specific होते हैं और innate immunity के जो cells होते हैं वो non-specific होते हैं ठीक है antibodies target pathogens by marking them for destruction by other components of the immune system यानि कि antibody phagocytosis में भी help करवाते हैं जो phagocytic cells है तो easy phagocytosis हो जाता है जब antibody target pathogens को mark करते हैं comparison यदि देखा जाए innate immunity और adaptive immunity का तो response time क्या है hours में है adaptive क्या है days में है specificity limited and fixed यानि कि यह specific नहीं है non-specific nature का है specificity adaptive immunity का highly diverse improves during the course of immune response यदि मानलों की first response है तो adaptive immunity हो सकता है slow हो लेकिन second exposure होगा है antigen का तो rapid response होगा तो improve during the course of immune response यह लगता इंप्रोव होते रहता है adaptive immunity response to repeated infection identical to primary response यह fixed रहता है क्योंकि इसके जो physical या anatomical barriers है वो change नहीं होते हैं repeated infection में इसलिए इनका जो है repeated infection में भी response यह रहता है much more rapid than primary response तो यह कुछ differences होगा है innate immunity और adaptive immunity के innate immunity is found in all multicellular organism adaptive immunity is found in vertebrates only innate immunity is triggered by a limited number of pathogen associated molecular patterns and adaptive immunity is triggered by any components of pathogen response यही खास बात है receptors innate immunity a limited number of pattern recognition receptors expressed on many cell types and adaptive immune receptors are highly variable either antibody made by B cells and T cell receptor made by T cells response इस तरह का receptor होते हैं यानि कि बहुत ही differences है innate और adaptive immunity में और दोनों ही यह innate और adaptive immunity साथ मिलकर के antigen को eliminate करते हैं body से और immune responses play करते हैं हम देखेंगे कि innate immunity में जो barriers हैं जो since worth available हैं वो कैसे goal play करते हैं जैसे कि अनाटोमिक barrier यह दी देखें skin it's a mechanical barrier retard injury of microbes skin mixed environment acidic mucous membrane जो भी है normal flora compete with microbes for attachment sites and nutrients mucous entraps foreign microorganisms cilia propelled microorganisms out of body यानि हमने देखा कि anatomic barrier में जो skin और mucous membrane है यह antigens को injury करने में antigens को injury करने से रोकता है और इस तरह से immune responses play करता है innate immunity में अगला है physiological barriers इसमें temperature, low pH, chemical mediators इन सब के द्वारा innate immune responses microbes के injury को retard करता है जैसे कि chemical mediators में lysozyme है जो की bacterial cell वाल को ही degrade कर देता है इस तरह से bacteria का killing हो जाता है interferon यह induce करता है antiviral state infected cells यदि कोई cells है और वाइरस से infect हो गया तो यह virus infected cells interferon release करेगा जो की nearby cells में जो इसके आसपास के cells होंगे वहां antiviral state induce करता है तो इस तरह से बगल के cells protected हो जाते हैं कॉंप्लिमेंट लाइज़ माइक्रोगनिजम्स और facilitate phyrocytosis कॉंप्लिमेंट systems phyrocytosis के लिए responsible है toll-like receptors recognizes microbial molecules signal cell to secret immunostimulatory cytokines chemical mediators में और collectines है जो की cell wall of pathogens को degrade करते हैं डिस्रप्ट करते हैं phyrocytic या endocytic barriers है और उस अरे cells हैं जो internalize कर जाते हैं phyrocytosis कर जाते हैं macromolecules को जैसे की monocytes neutrophils macrophages inflammatory barriers tissue damage and function induced leakage of vascular fluid containing serum proteins with antibacterial activity and influx of phyrocytic cells जो भी phyrocytic cells हमने देखा monocytes neutrophils tissue macrophages यह उस inflamed site पे पहुंचते हैं और affected area में जो भी microbes हैं उनको phyrocytos करते हैं उनको kill करते हैं तो इस तरह से हमने देखा कि anatomic barrier, physiologic barrier, physiological barriers, chemical mediators कैसी antigenes को eliminate करने में help करते हैं antigenes के entry को retard करते हैं और body के immune system में role play करते हैं फिर एक बार comparison है तो इसमें हम देखेंगे कि innate immunity क्या है response time hours में यह बहुत ही primary response innate immunity कहीं है पहला उसका antigenes का जो interaction है सामना है वो innate immune system से ही होता है उसके बाद से activation होता है और adaptive immune system का role play होता है उसको eliminate करने में response to repeated infection identical to primary जैसा कि हमने बताया कि जो भी barriers है anatomic barriers, physiological barriers यह सब बाद में और शुरुवात में कोई परिवर्टन नहीं रहता है जैसा कि barrier शुरुवात में present है वैसे ही बाद में भी रहेंगे इसलिए repeated infections पे इन में कोई खास परिवर्टन नहीं होता है identical होता है repeated infection में भी जबकि adaptive immune cells क्या होते हैं वो जो नेव T-cells हैं वो गी कोगनाईज कर जाते हैं इंटीजन्स को इसलिए repeated exposure में eliminate करना उनके लिए आसान हो जाता है यानि कि adaptive immune system repeated infection में stronger response हो करते हैं receptor का बात किया हमने तो tall like receptors या limited diversity है इसमें non-specific nature के है इसलिए जबकि receptors जो adaptive immunity के हैं वो T-cell receptor होएं BDZ recombination से अलग अलगता है कि antibody molecules पुणते हैं तो इस तरह से हमने देखा कि इसमें क्या है इसकी recognition receptors भी बहुत सारे हैं ligands किस तरह के ligands को recognize करता है innate immune system तो pathogen associated molecular patterns हैं जो कि बहुत ही limited हैं वो as a ligand काम करते है innate immune system में virtually any component of pathogen जबकि adaptive immune system क्या है यह diverse है pathogen के किसी भी component को as a ligand यह recognize करता है और उसके against में responses करता है कि फिर हम लोग समझेंगे phyrocytosis क्या है phyrocytosis it's a kind of cellular eating इसके लिए यह जो responsible cells है वो है macrophage neutrophils और dendritic cells हमने देखा था कि macrophage macrophage किसे कहते हैं तो monocytes को ही कहते हैं जब monocytes migrate हो जाते हैं तो उसका नाम पोजनेटर से लोग फोजनेटर से लोग फोजनेटर सेल्स दोनों त्रहके पोजनेटर सेल्स और यह तीनों त्रहके सेल्स है macrophage neutrophils और dendritic cells यह macromolecules को phyrocytosis करने में काम आते हैं और यह cellular eating के लिए responsible है कैसे करता है यह तो bacterium attaches to membrane bacterium is ingested forming phagosome phagosome fuses with lysosome lysosome enzymes digest the bacteria and digested material is released from the cell जैसे अगर कोई phagocytic cells है तो सपोर्च करें इस इस दी मेक्रोफाज यह बड़ा structure है वो मेक्रोफाज है तो इस बैक्टिरियम का सहल यह जदी मेक्रोफाज से अटेच हुआ तो मेक्रोफाज इससे इंगल्फ कर लेगा पहला काम हो गया का अचैयर के आटेच्मेंट उसके बास इंगल्फ होने के बासियग जो वैस्कुलीर स्टेक्ज्टर बना इस इस फैगोशक कि फियूजर वित लाइस ओॡ़सूर्व एंडव फियागो लाइस। बन गया, जब यह फैरो लाइसोसोम बना, तो लाइसोसोम में जो भी Acid Hydrolyases नाम के एनजाइम होंगे, वो इस बेक्टरिया को डाजेस्ट करेंगे, और डाजेस्ट के बाद से इस तरह से हमने देखा कि बेक्टरिया क्या हो जाएगा, रप्चर हो जाएगा, बेक्टरिया का method adopt करते हैं ingested microbes को destroy करने के लिए उसमें कुछ main है oxygen dependent killing जिसमें है और जगे reactive oxygen intermediates मनेंगे जैसे कि superoxide anion, hydroxyl radicals hydrogen peroxide hypochlorite anion कुछ oxygen independent killing method भी adopt करते हैं destroy करने के लिए उसमें role play होता है defensing का, TNF का tumor necrosis factor का lysogym का, hydrolytic enzymes का कुछ reactive nitrogen intermediates के help से destroy करते हैं microbes को तो nitric acid nitrogen dioxide, nitrous acid के help से होता है others में आ जाएंगे monocloramine NH2Cl तो ये सब अलग अलग करके methods हैं जो की phyrocytic cells दोगा adopt किये जाते हैं microbes को kill करने के लिए hypochlorite anion इतरा का household bleach है phyrocytosis discover किस ने किया था तो इल्या मेकनी कॉफ ने 882 में मेकनी कॉफ ने कैसे discovery किया और कैसे इन्होंने टॉंब दिया phyrocytosis आये वो जानते हैं इं जब और एक्स्परिमेंट कर रहे थे किया तो देखा कि इंट्री साइट्स पे बहुत रहा के सेल्स क्या कर रहे हैं फॉरण सबस्टांस जो इंट्री किया रप्चर्ड स्किन से वहां पे कलेक्ट हो गया और सेल्लर इटिंग का रोल प्ले करने लगे तो उन्होंने डिसाइड किया कि इस तरह के सेल्स को phyrocytes कहा जाएं और phyrocytes का ग्रीक में मिनिंग होता है डिवोगिंग सेल्स इस तरह से मेकनिक ओफ ने एटिटी टू में phyrocytes नाम दिया था और इस प्रोसेस को phyrocytosis करा था हमने देखा रही था कि phyrocytosis में रोल प्ले करने वाले सेल्स कौन से हैं तो मेक्रोफाज है नेटोफल्स और रंडरी नेटीट था व्ल्स कौन सेल्स मेकरोफाज फैट मैकरोफाज प्रोसित बिशुक्वोज परॉक्षी अॉसल्स क्याद्टी मैटिट्टी था कि रिधुंप परॉक्सीच्वूसले खर बेक्सियोसरीज। ताकि reactive oxygen species produce करते हैं और microbes के destruction के लिए responsible होते हैं reactive oxygen species is revealed by blood eye, blood eye के help से इसे reveal किया लिया है microbes जैसा कि हम जानते हैं, जो microbes entry कर रहे हैं हमारे innate immunity को deceive करके, धोखा दे करके वो ubiquitous ही nature है, यानि कि बहुत जगहों पर present रहते है nature में यह कहें कि सब जगहों पर present है nature में extraordinarily diverse, इनकी diversity भी बहुत जादा है और वो लगतार evolve ही हो रहे हैं, rapidly evolve to exploit opportunities to infect hosts and to evade their immune system लगतार evolve हो रहे हैं, ताकि अलग-अलग hosts को infect किया जाए और immune system से कैसे बचा जाए, तो इन दोनों ही काम के लिए host को infect करने के लिए, और host को infect करने के बाद immune system से कैसे बचा जाए, और अपना proliferation किया जाए इंट्री के बाद, इसके लगतार evolve कर रहे हैं some microbes hijack cellular machinery, cellular machinery जो है उसको hijack कर लेते हैं ताकि असानी से वो replicate और spread कर सकें intracellular pathogens, कुछ pathogens ऐसे हैं जो cell के अंदर इंटर कर जाते हैं, उसमें included है influenza viruses, HIV, intracellular bacteria में जैसे example Listeria, intracellular parasites एक उस example है malaria, toxoplasma, यह जो parasites हैं यह cell के अंदर इंटर कर जाते हैं और replicate और spread करते हैं Listeria bacteria using the actin cytoskeleton of the host cell to spread from cell to cell Listeria bacteria कैसे spread होता है, actin cytoskeleton कहीं यूज करता है, host cell के ही actin cytoskeleton का यूज कईके, एक cell से दूसरे cell तक spread कर जाता है, Toxoplasma parasites and dendritic cells cell वी एकुए अब यह जोभी इम्वोन सिस्टम के तक बार्श जैसे कि B-cells, helper T-cells, cytotoxic T-cells, यह जो cells है, enone cells, circulate करते हैं body में via lymph and blood, pathogens and their antigens are transported from tissue via lymphatic vessels to the lymph nodes, lymph node हमने देखा ही था, where they encounter immune cells, और इस तरह से lymph nodes में जाने के बाद से, वो immune cells से उन microbes का encounter होता है, और उन इलिमिनेट किये जाते हैं, तो जो भी antigens हैं, वो site of infection से lymph node में कैसे पहुँचते हैं, तो बाया lymphatic vessels, nerve lymphocytes, nerve lymphocytes means, those lymphocytes which do not have encounter antigens at, अभी उनका antigens से सामना ही नहीं हुआ है, इसलिए उन्हें nerve lymphocytes करते हैं, जब वो lymphocytes, antigens को encounter कर लेंगे, तो फिर वो mature lymphocytes का हलाने लेंगे, और इस तरह से nerve lymphocytes जो हैं, वो lymph nodes में antigens को encounter करते हैं, और उनको बाडी से eliminate करते हैं, macrophage fight microse by engulfing and digesting them, यह हमने पहले भी देखा है कि macrophage क्या करते हैं, इंगल्फ करते हैं और फिर डाइजेस्ट करते हैं, डाइजेस्ट कैसे करते हैं, तो lysosome में जो acid hydrolysis enzyme है, वो acid hydrolysis enzyme के मदद से bacteria को digest करते हैं, बाइजेस्ट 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 करते हैं, इनेट इम्मून सिस्टम का एक जो मिजर रेस्पोंस है वो है इन्फ्लामेटरी रेस्पोंस एनी की इन्फ्लामेशन, इन्फ्लामेशन मतलब क्या है? इस स्वेलिंग, हीट और इस टॉटल इन्फ्लामेटरी रेस्पोंस में जो फर्स्ट वाइट बलेट शेल्स है जो इस इन्फ्लामेशन साइट पर रीच होता है पहुचता है वो है न्यूट्रोफिल यानि कि न्यूट्रोफिल वहां पहुच करेंगे यह सब रेस्पॉंसे स्कॉज करेगा रेड्नेस पेन स्वेलिंग हीट ताकि वहां के दूसरे इम्मून सिल्स पहुचें और उस साइट के प्रॉब्लम को इलिमिनेट करें यह इन्नेट इम्मून सिस्टम का बहुत ही बेहतरीन रेस्पॉंस है आयो देखते हैं कैसे होता है यह जैसे कि हमने देखा कि डैमेज साइट यहां पर डैमेज हो गया तो डैमेज होने के बाद से फेरोसाइटिक सेल्स वहां पर पहुचने लगे इन्फ्लामेशन अकर्समिन इन्जॉड टीसू रिलीज मेडियेटर्स दैट प्रमोट वैसो डाइलेशन वैसो डाइलेशन हो यानिकि इंक्रीज ब्लेट फ्लो होगा अब यहां पर बहुत सरे ब्लेड पहुचने लगेंगे ब्लेट फ्लो यहां पर बढ़ जाएगा कीमो इन्फ्लामेशन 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 इसमें माइक्रोब्स इंटर नहीं किये हैं उससे भी इन्फ्लामेशन इंडूस हो सकता है यानि कि टीसू डैमेश्ड साइट पे वैश एलेशन होता है इस वाच व्र लेड़ फ्लो इंक्रीज होता है ब्लेट फ्लो में हमने बताया है कि न्ट्रोफिल पहला सेल्स है जो वहां पर पहुंचता है और भी ब्लेट सेल्स बहुत सारे पहुंचते हैं जैसे की एंटीब Bacteria trigger macrophages to release cytokines and chemokines Vasodilation and increased vascular permeability causes redness, heat and swelling वो जो inflammed site है, inflammatory sites है वहाँ पर redness, heat and swelling दिखा जा सकता है Inflammatory cells migrate into tissue Inflammatory cells migrate into tissue releasing inflammatory mediatus that cause pain और वहाँ पर pain के responses होंगे Neutrophil, जो inflammatory site पर पहुँचने वाला पहला cell है Blood cells या leukocytes, leukocytes जीसे हम लोग कहते है White blood cells, travel from the bloodstream into tissue by a process known as extravacation यानि extravacation में हमने क्या देखा तो जो white blood cells है जिसका की measure role होता है immune responses में soldiers of the immune system भी से कहते हैं यह ब्लेड स्ट्रेंड से टीसू तक पहुंचते हैं और इस process को हम लोग extravacation के नाम से जानते हैं Blood cells can also be attracted to sites of infection by product produced by pathogens as well as by chemo attractants made by host जो infected sites होता है उस infected sites पे बहुत सारे blood cells, pathogens के कुछ products release होते हैं उसके द्वारा भी attract होते हैं as well as host भी कुछ chemicals release करते हैं जैसे कि chemo kinds, inflammatory mediators यह जो chemo की प्रुएंल आचल